मध्य प्रदेश विधानसभा में बजट सत्र के दौरान कांग्रेस के विधायक जीतू पटवारी को पूरे बजट सत्र के लिए निलंबन कर दिया गया। जी हाँ, जिसके बाद कांग्रेस काफी ज्यादा हमलावर हो गई है। पूर्व सीएम कमलनाथ और नेता प्रतिपक्ष गोविंद सिंह समेत कई विधायकों ने तो सरकार द्वारा दिए गए टैबलेट वापस कर दिए। इस बीच खबर ये आ रही है कि अब निलंबन के विरोध में कांग्रेस बड़ा आंदोलन करने वाली है, लेकिन इस बीच गुटबाजी की खबरें भी सामने आ रही है। दरअसल कांग्रेस का कहना है कि विधायक जीतू पटवारी ने बजट सत्र से निलंबन करना अलोकतांत्रिक है और ये बीजेपी की बौखलाहट को दर्शाता है। अब कांग्रेस इसे लेकर बड़ा आंदोलन करेगी। निलंबन के बाद तमाम कांग्रेसी विधायक जीतू पटवारी के आवास पर पहुंचे। यहां तय हुआ कि 13 से 14 मार्च को कांग्रेस प्रदेश में बड़ा आंदोलन करेगी। इसे लेकर पीसीसी चीफ कमलनाथ से बात करने के बाद तारीख तय होगी। कांग्रेस ने कहा कि किसान जनता के लिए ये बड़ा आंदोलन होगा।